हेलो स्टूडेंट्स, लास्ट हम लोगों ने CHAPTER 14 कवर अप किया था अपना ऑफ CLASS 12, जिसका हम लोगों ने बेसिक स्टार्ट किया था कि भी ECOSYSTEM के अंदर क्या-क्या है, उसका क्या स्ट्रक्चर है, क्या फंक्शन है। PRODUCTIVITY जो आज हमें मेन स्टडी करना है अबाउट द फंक्शंस, तो उसमें स्टडी करने से पहले हमें एक ECOSYSTEM के बारे में स्टडी करना है, that is the main pond ECOSYSTEM। क्योंकि PRODUCTIVITY का मतलब क्या हो गया कि जो प्लांट प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है, कितना फूड प्रोड्यूस कर रहे हैं, कैसे प्रोड्यूस कर रहे हैं। तो उससे पहले एक ECOSYSTEM गिवन है अपनी बुक के अंदर अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी, वो है पॉन्ड ECOSYSTEM। तो हम लोगों ने पॉन्ड का एक स्ट्रक्चर किया था, ये देखिए इन CHAPTER 13 डिफरेंट जोन की थी हमने एक लेक की। तो इसके अंदर अलग-अलग जोन थी जिसके अंदर हम लोगों ने स्टडी किया था कि कहाँ तक सनलाइट एंटर करती है, कहाँ पे सनलाइट एंटर नहीं करती है, कितना किसका टेम्परेचर होता है। तो इसके बेसिस के ऊपर जो ऑर्गेनिजम्स हैं वो भी अलग-अलग हमारे जो हैं प्रेजेंट होंगे। तो ये देखिए, अगर हम लोग देखते हैं एक जोन में, ये देखिए इसमें सबसे बॉटम लेवल किसका आ जाएगा हमारा, डिकम्पोजर्स का, ठीक है। ये मड एरिया है क्योंकि हमने टेरेस्ट्रियल लैंड के ऊपर हमारा पॉन्ड प्रेजेंट है, तो ये क्या हो गया हमारा मड एरिया, ठीक है। ये वाटर होगी, इसके अंदर देखिए अलग-अलग यहाँ पे प्लांट्स आपको दिख रहे हैं, कुछ फ्री फ्लोटिंग हैं, कुछ सबमर्ज्ड हैं, ठीक है। और तो ये अलग-अलग कैटेगरी जो है ये हमारी किसकी हो जाएगी, बायोटिक कंपोनेंट की। तो अगर हम लोग बात करें एक पॉन्ड के अंदर कि पॉन्ड में कौन-कौन से कंपोनेंट जो हैं वो प्रेजेंट होंगे, biotic as well as abiotic, तो वो कंपोनेंट कौन-कौन से हो जाएंगे हमारे लिए। बायोटिक कंपोनेंट क्या होंगे पॉन्ड ECOSYSTEM में, सबसे पहले हो जाएगा हमारा प्रोड्यूसर, ठीक है। प्रोड्यूसर में जो वर्ड गिवन है फाइटोप्लैंक्टन्स, फाइटो का मतलब होता है जो हमारे प्लांट माइक्रोस्कोपिक हैं, ठीक है, वेरी माइक्रोस्कोपिक जो प्लांट्स हैं हम उनको नाम देते हैं फाइटोप्लैंक्टन्स का। तो इसके अंदर प्रोड्यूसर में फाइटोप्लैंक्टन्स में हमारे कौन से हो सकते हैं, इनको हम लोग बोलते हैं कि ये डिफरेंट टाइप के हो सकते हैं, जैसे, अ, पिस्टिया है, एजोला प्लांट है, हमारे जो स्मॉल प्लांट्स हैं, ठीक है। तो जो फाइटोप्लैंक्टन्स हैं बेसिकली ये फ्लोटिंग या सस्पेंडेड फॉर्म में ही प्रेजेंट होते हैं। इसके अंदर अगर हम लोग काउंट आउट करें तो, अ, जो फाइटोप्लैंक्टन्स हैं इनके अंदर हम लोग डाल सकते हैं अपने, अ, जो एल्गल फिलामेंट हैं, जैसे स्पायरोगैरा है, ठीक है। जैसे आपको पता है कि स्पायरोगैरा जो एल्गी है वो, अ, हमारी सिंपल आई से विजिबल नहीं है, तो हम इसके अंदर देखो फाइटोप्लैंक्टन्स में किस किस को डाल सकते हैं। इसमें आ जाएगा अपना, अ, आपका आ जाएगा, अ, स्पायरो स्पायरोगायरा, ठीक है। इसके अलावा एक और नेम है इसके अंदर जिसका नाम है जेगनीमा, ठीक है। ये कुछ इसके अंदर हमारे आते हैं, ये फिलामेंटस ग्रीन लगी हो जाएंगी। इसके अलावा यूनिसेलुलर जो फॉर्म है, जैसे यूनिसेलुलर के अंदर आप लोगों ने कर रखा है, यूनिसेल एल्गी के अंदर कॉलेरा अपना आता है एक, ठीक है। तो जो कॉलेरा फॉर्म है वो भी इसके अंदर हमारा आ जाएगा because all are microscopic in nature, ठीक है। एल्गीज के अंदर हमारे कई सारे आ जाएंगे, जैसे क्लेमाडोमोनास का हो गया हमारा, नॉस्टॉक है, ऑसिलेटोरिया है, ठीक है। उसके बाद फ्लोटिंग, फ्लोटिंग का मतलब क्या हो गया कि जो सरफेस के ऊपर ऐसे तैर रही हैं इस तरीके से, ठीक है, हम उनको बोलते हैं कौन से प्लांट हमारे फ्लोटिंग। तो फ्री फ्लोटिंग जो प्लांट है इसके अंदर, फ्लोटिंग प्लांट के अंदर हमारा हम लिखते हैं वर्ड एक पिस्टिया, ठीक है। पिस्टिया जो वर्ड है ये हमारा प्लांट आता है। इसके अलावा माइक्रोस्कोपिक एक और हमारा छोटा सा प्लांट होता है, स्मॉलेस्ट एंजियोस्पर्म है, एजोला, ठीक है। ये प्लांट भी जो है हमारा इसी कैटेगरी के अंदर फॉल करता है। उसके बाद है सबमर्ज प्लांट। सबमर्ज प्लांट का मतलब जो पानी के अंदर रहते हैं, तो इसका देखो बहुत कॉमन एग्जाम्पल आप सबको पता है, इसका हम लोग एग्जाम्पल लेते हैं हाइड्रिला, ठीक है। हाइड्रिला प्लांट जो होता है ये सबमर्ज प्लांट है जो सबसे ज़्यादा यूज़ होता है। और एक और है लीफ लाइक स्ट्रक्चर जिसको हम लोग नाम देते हैं किसका, वेलिसनेरिया का, वेलिसनेरिया, ठीक है। ये हमारे हो गए कौन से सबमर्ज प्लांट जो पानी के अंदर हमेशा डूबे रहते हैं। अब इसमें ये जो वर्ड दे रखा है मार्जिनल प्लांट, मार्जिनल प्लांट का मतलब होता है कि ये वो प्लांट्स होते हैं जिनकी रूट्स हमारे पॉन्ड के अंदर होंगे, यानी कि रूट है पॉन्ड के अंदर, लेकिन बाकी जो वेजिटेटिव बॉडी पार्ट है वो कहाँ पे होता है, प्लांट के बाहर होता है। तो इसका सबसे कॉमन एग्जांपल अगर आपको मैं बोलूँ तो ये होता है टाइफा। टाइफा सबको बहुत पसंद है भाई, गर्मी के सीज़न में मिलता है, सिंघाड़ा हम जिसको बोलते हैं, ठीक है। तो टाइफा जो प्लांट है ये इसका एग्जाम्पल हो जाएगा। इसके अलावा ट्रैपा एक और प्लांट है हमारा, टाइफा एंड ट्रैपा, ठीक है। ये कॉमन प्लांट है जो हमारे इसके अंदर हम यूज़ करते हैं। Next one is about the consumer, कि कंज्यूमर कौन से होंगे। अब देखो माइक्रोस्कोपिक प्लांट है तो इसका मतलब माइक्रोस्कोपिक कंज्यूमर भी प्रेजेंट होंगे, तो यहाँ पे कौन से हो गए हमारे जू प्लैंकटन्स, ठीक है। तो जू प्लैंकटन के अंदर देखो कौन सा आएगा हमारा माइक्रोस्कोपिक, इसके अंदर हम लोग डालते हैं मेन हमारा यूग्लीना, ठीक है। माइक्रोस्कोपिक के अंदर कौन सा डालते हैं जू प्लैंकटन में हम लोगों ने यूग्लीना। उसके बाद आते हैं हमारे फ्री फ्लोटिंग प्लांट की फ्री फ्लोटिंग कौन से हैं, तो फ्री फ्लोटिंग के अंदर हमारे जो हैं लार्वेज जो होते हैं इंसेक्ट के जो लार्वेज हैं वो इसके अंदर हम लोग कंक्लूड करते हैं, ठीक है। इसके अलावा हाइड्रा जो है ये हाइड्रीला प्लांट है और हाइड्रा ये एनिमल है, ठीक है, सिलेंट्रेटा के अंदर आता है अपना। तो ये ऑर्गेनिज्म इसके अंदर आते हैं। बॉटम ड्वेलिंग फॉर्म्स के अंदर, मतलब जो बिल्कुल सरफेस पे नीचे बिल्कुल बॉटम पे एंड पार्ट पे प्रेजेंट होते हैं, वो बॉटम ड्वेलर्स आते हैं। तो इसके अंदर हमारी फिशेस भी हो सकती हैं, इसके अंदर हमारे जो है मोलस्का के अंदर जो है वो ऑर्गेनिज्म भी हो सकते हैं, इसके अंदर हमारे जो ग्रेजिंग जो हैं, जो नीचे बिल्कुल बॉटम पे जाते हैं, जैसे कि साइक्लोप्स वगैरह हैं, वो ऑर्गेनिज्म भी इसके अंदर जो है प्रोड्यूस हो सकते हैं। इसके अलावा सरफेस के ऊपर ईट करने वाले, ठीक है, जो सरफेस के ऊपर हैं, बहुत से बर्ड्स को आपने देखा होगा कि वो पॉन्ड के पास बैठे रहते हैं। तो उसमें सेकेंडरी कंज्यूमर की अगर हम लोग बात करें, ये तो हमारे के हो गए सारे के सारे प्राइमरी कंज्यूमर, इनको ईट करने वाले जो हैं वो क्या कहलाएंगे हमारे लिए, सेकेंडरी कंज्यूमर। तो सेकेंडरी कंज्यूमर वो कौन से होते हैं हमारे पॉन्ड के अंदर? बेसिकली इसके अंदर हम लोग यूज़ करते हैं किसको, फिशेस को। फिशेस भी कौन सी, स्मॉल फिशेस, ठीक है, स्मॉल फिशेस इसको जो है हम लोग सेकेंडरी कंज्यूमर के अंदर ले लेते हैं। और उसके बाद टर्शरी कंज्यूमर यानी कि जो इनको खाते हैं वो आ जाएंगी हमारी लार्ज फिश, ठीक है, लार्ज फिश जो है वो इसके अंदर हम लोग कंक्लूड करते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट है कि अगर इनमें से किसी की भी डेथ हो जाए, ठीक है, इनमें से किसी की भी डेथ अगर होगी तो वो कहाँ पर जाएंगे, पॉन्ड के अंदर ही जाएंगे, पॉन्ड से बाहर तो निकल नहीं सकते, ठीक है। तो उनको वहीं पर ब्रेक डाउन करने के लिए क्या प्रेजेंट होंगे, हमारे डिकम्पोजर्स प्रेजेंट होंगे। डिकम्पोजर कौन से हैं, देखो फंगी है हमारी, ठीक है, फंगी है, बैक्टीरिया है, और साथ में क्या प्रेजेंट है इसके अंदर हमारे फ्लैजिलेट्स। फ्लैजिलेट देखो आपको ध्यान होगा, आप लोगों ने इलेवेंथ क्लास में किया था डायनोफ्लैजिलेट्स, ठीक है, ठीक है, डायनोफ्लैजिलेट्स हम लोगों ने किए थे, तो कुछ फ्लैजिलेट जो है वो इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। अब बात आती है इसके अंदर एबायोटिक कंपोनेंट की। देखो एबायोटिक कंपोनेंट सबसे स्टार्टिंग में हमने किया कि सॉइल चारों तरफ से सराउंड कर रही है, तो सॉइल पार्टिकल्स यानी कि सॉइल होगी सबसे पहले, फिर वाटर प्रेजेंट है, वाटर के अंदर और क्या प्रेजेंट है, organic and inorganic substances present हैं, यानी कि कार्बोहाइड्रेट वगैरह जो आ जाएंगे, कार्बोहाइड्रेट यानी कि कार्बन और हाइड्रोजन के बने हुए कंपाउंड किसके अंदर आते हैं, ऑर्गेनिक के अंदर। कार्बन और हाइड्रोजन को छोड़कर बाकी जो आगे वो हमारे किसके अंदर हो जाएंगे, इनऑर्गेनिक के अंदर। कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन किस फॉर्म में प्रेजेंट होंगे, डिजॉल्व फॉर्म के प्रेजेंट होंगे, क्योंकि प्लांट्स नहीं ले रहे हैं। इसके अंदर हम लोगों ने किसकी बात करी है, पॉन्ड की। पॉन्ड किसका बना हुआ है, पानी का, ठीक है, तो उसमें ऑक्सीजन के, ऑक्सीजन किस फॉर्म में होगी, डिजॉल्व में। कार्बन डाइऑक्साइड किस फॉर्म में होगी, डिजॉल्व फॉर्म में। सोलर रेडिएशन, अभी स्टार्टिंग में हम लोगों ने अलग अलग लेयर की है, बेंथिक जोन की है, लेमटिक जोन की है, तो अलग अलग जो जोन है वो अलग अलग रेडिएशन को रिसीव करेंगी। सॉइल दोबारा से बॉटम में, ये देखिए soil particle and soil at bottom. Soil particle क्योंकि सस्पेंडेड फॉर्म में रहते हैं वो सेटल आउट नहीं होते, ठीक है। तो ये है हमारा सिंपल एक पॉन्ड ECOSYSTEM की पॉन्ड ECOSYSTEM में क्या कुछ चल रहा है। देखिए अगर हम इसमें बात करें प्रोड्यूसर जो प्लांट है वो क्या प्रोड्यूस करेंगे, फूड प्रोड्यूस करेंगे, कंज्यूमर उनको ईट कर रहे हैं, वो कंज्यूमर्स की और प्रोड्यूसर की अगर किसी की भी डेथ हो जाती है then Then automatically what will happen, they will utilize by the decomposers. ठीक है, और इस पूरे प्रोसेस को करने के लिए हमें किसकी ज़रूरत पड़ रही है, अबायोटिक कंपोनेंट्स की। अब यहाँ पे अगर हम लोग एनर्जी की बात करें कि एनर्जी कहाँ से कहाँ जा रही है, देखो प्रोड्यूसर ने जो फूड प्रोड्यूस किया, इसके पास जो एनर्जी थी किसके पास गई, कंज्यूमर के पास। कंज्यूमर से किसके पास गई, वो कंज्यूमर हमारे तीन कैटेगरी हमने की थी, primary consumer, secondary consumer and tertiary consumer. तो एक स्ट्रेट लाइन में जा रहे हैं from producer to top consumer, this is called as unidirectional flow. ठीक है, अब यहाँ पे ये सब कुछ अपना अपना जो यूज़ कर रहे हैं, जो दे रहे हैं एनवायरनमेंट को, that is called as their input. वो जो दे रहे हैं वो कहलाएगा इनपुट, जो हम उनसे ले रहे हैं that is called as the output. ठीक है, अब हम लोग स्टडी करते हैं अपना next topic, that is the PRODUCTIVITY। ठीक है, सबसे पहले तो जान लें हम कि PRODUCTIVITY होता क्या है। What do you mean by the word PRODUCTIVITY? PRODUCTIVITY देखो, PRODUCTIVITY सीधी सी बात है, किससे रिलेट करेगी हमारी, ये रिलेट करेगी किससे, हमारे प्रोड्यूसर से, कि प्रोड्यूसर कितना क्या प्रोड्यूस करते हैं। ठीक है, यानी कि सिंपल सी बात है, अगर इसको डिफाइन करें हम लोग तो ये क्या होता है, PRODUCTIVITY, it is the rate of biomass production, rate of biomass production, कितना बायोमास प्रोडक्ट प्रोड्यूस हो रहा है। अब जो रेट ऑफ बायोमास प्रोडक्शन है ये हम कैसे काउंट करेंगे, ठीक है, तो इसको हम लोग फिर इसके हिसाब से क्या कर देंगे, और एक और डेफिनेशन निकाल देंगे, it is the rate of organic matter production per unit area over a time period by plant during, plant क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस। ठीक है, तो during photosynthesis, this is what we called as a PRODUCTIVITY। ठीक है, अब इसमें देखो मैंने क्या बोला है कि per unit area over a time. ठीक है, तो पर यूनिट एरिया तो हम लोग जो है मीटर स्क्वायर के अंदर इसका ले सकते हैं। ठीक है, लेकिन जो इसमें टाइम पीरियड हम लेते हैं, टाइम पीरियड हम लोग लेते हैं ईयर का। ठीक है, तो अब यहाँ पे हम लोग इसको यूनिट कर लेते हैं कि इसकी यूनिट्स क्या हैं, यूनिट्स इसको एक्सप्रेस करने की।
Kilo calorie metre square per year, ठीक है, kilo calorie metre square per year ये हो जाएगी। या फिर दूसरी यूनिट क्या यूज़ कर सकते हैं हम लोग इसके अंदर, gram per metre square per year, ये भी हम यूज़ कर सकते हैं अगर हम लोग ग्राम में करें, कैलोरीज में ना करके अगर हम उसको सिर्फ बाय वेट करें। यहाँ पे हम लोगों ने यूज़ किया एनर्जी के टर्म में, कैलोरीज हम कब मेजर करते हैं एनर्जी के टर्म में, यहाँ पे आपने सिंपल वेट कर लिया by the term of biomass की कितना वो प्रोड्यूस कर रहा है, ठीक है। अब उसके बाद टर्म हमारे पास आती है प्राइमरी PRODUCTIVITY। प्राइमरी PRODUCTIVITY क्या होती है, ठीक है, this is primary PRODUCTIVITY। Primary PRODUCTIVITY का क्या मतलब हुआ? प्राइमरी PRODUCTIVITY का मतलब हो गया कि जो हम लोगों ने काउंट किया, ठीक है, यानी कि एक सिंगल ईयर में हम लोगों ने जो काउंट किया है हम उसको लेंगे। तो इसकी डेफिनेशन हम क्या लिखेंगे प्राइमरी PRODUCTIVITY की, the rate at which, the rate at which radiant energy, radiant energy का मतलब क्या हो गया हमारे लिए, सोलर एनर्जी, ठीक है, क्योंकि जो फूड है वो किससे बना रहे हैं प्लांट, सोलर एनर्जी से, ठीक है। Radiant energy is stored by photosynthesis and chemosynthetic. देखो फोटोसिंथेसिस जो प्रोसेस हो रहा है इसके अंदर केमिकल वे भी हो रहा है, क्योंकि हम लोग क्या कर रहे हैं कि सिंपल जो हमारे इनऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स हैं उनको हम लोग कंबाइन करके एक लार्ज मॉलिक्यूल बना रहे हैं। तो यहाँ पे हम लोग साथ में और दूसरा वर्ड क्या डालते हैं, एंड कीमोसिंथेटिक, ठीक है, कीमोसिंथेटिक एक्टिविटी ऑफ प्रोड्यूसर, ठीक है, प्रोड्यूसर की एक्टिविटीज़ हमने ले ली, वो फोटोसिंथेटिकली कर रहा है या वो केमिकली कर रहा है। तो <clears throat> इसको एक्सप्रेस करने की भी यूनिट्स हमारी ये वाली सेम रहेंगी जो हमारी PRODUCTIVITY की हैं, लाइक दिस, ये सेम रहेंगी, ये चेंज नहीं होती। अब इस प्राइमरी PRODUCTIVITY को हम डिवाइड करते हैं दो पार्ट्स में, ठीक है। एक होता है जीपीपी, एक होता है एनपीपी। जीपीपी का मतलब होता है ग्रॉस primary productivity. NPP का मतलब होता है नेट प्राइमरी PRODUCTIVITY, ठीक है। ग्रॉस प्राइमरी PRODUCTIVITY का मतलब क्या हुआ? ग्रॉस का मतलब क्या हो गया? एक्सेस में जो भी प्रेजेंट है हमारे पास, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होगा ग्रॉस प्राइमरी PRODUCTIVITY का कि फोटोसिंथेसिस से प्लांट ने जितना भी फूड बनाया है that food is called as gross primary PRODUCTIVITY, ठीक है। तो इसकी डेफिनेशन क्या हो जाएगी? It is the rate of production of organic matter during photosynthesis in an ECOSYSTEM. एक ECOSYSTEM में फोटोसिंथेसिस के टाइम पे प्लांट ने जितना भी फूड बनाया है that is called as gross primary PRODUCTIVITY, ठीक है। यानी कि जितना भी फूड बनाया है प्लांट ने वो सारा का सारा इसके अंदर यूज अप हो जाएगा, ठीक है। अब ये जो ग्रॉस प्राइमरी PRODUCTIVITY है ये डिपेंड किस पे करेगी? हमने देखो एक वर्ड यहाँ पे बोला कि फोटोसिंथेसिस, दैट मीन फोटोसिंथेसिस किसके प्रेजेंस में होता है? क्लोरोफिल के प्रेजेंस में। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि it depends on chlorophyll content. Chlorophyll content कितना है ये उसके ऊपर डिपेंड करेगा कि कितना क्लोरोफिल कंटेंट प्रेजेंट है एक प्लांट के पास, ठीक है। अब प्लांट ने जितना फूड प्रोड्यूस किया है वो सारा का सारा तो यूज़ नहीं कर पाता, कुछ स्टोर कर लेता है, कुछ वो अपनी ग्रोथ के लिए यूज़ करता है, रेस्पिरेटरी प्रोडक्ट में यूज़ कर लिया। यानी कि अगर हम लोग सिर्फ दो मेजर इवेंट्स को अगर हम लोग लें, दो मेजर इवेंट कौन से? एक तो ग्रा-, ग्रॉस प्राइमरी PRODUCTIVITY ले ली हमने, जो किससे बन रही है? फोटोसिंथेसिस से बन रही है, ठीक है। इसमें से अगर हम लोगों ने एक मेजर इवेंट आर यानी कि रेस्पिरेशन, ठीक है, अगर हमने इसको माइनस कर दिया तो हमारे पास क्या आ जाएगा? एनपीपी, नेट प्राइमरी PRODUCTIVITY, यानी कि प्लांट ने कितना प्रोड्यूस किया था, कितना उसमें से लॉस हो गया, ये किसके लिए अवेलेबल है? नेक्स्ट को, कंज्यूमर को, ठीक है। तो ये किसको मिल जाएगा? कंज्यूमर को। ये किसके लिए हो गया हमारे लिए? कंज्यूमर के लिए हो जाएगा। तो हम इसको क्या नाम दे देंगे? एनपीपी। तो इसको हम डिफाइन कैसे करेंगे? It is the rate of Storage of organic matter in plant tissues in excess of respiratory utilization by plants during the measurement period. ठीक है, जो मेजरमेंट पीरियड हम लोगों ने लिया है उस मेजरमेंट पीरियड पे हम जो लेंगे वो क्या कहलाएगा हमारा नेट प्राइमरी PRODUCTIVITY। ठीक है, या हम एक और डेफिनेशन, छोटी सी डेफिनेशन क्या बोल सकते हैं, और we can say that it is the available biomass for the consumption, sorry, consumption की, for the consumption of consumer. अब देखो प्लांट को ईट करने वाला सबसे पहला कंज्यूमर कौन सा होता है हमारा, हेटरोट्रॉफ। ठीक है, तो हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, हेटरोट्रॉफ्स। ठीक है, तो यहाँ पे ये हो जाएगा, ये क्या बन गया हमारा नेट प्राइमरी PRODUCTIVITY। अब इसको यूज़ करके, ठीक है, अब ये नेट प्राइमरी जो PRODUCTIVITY है इसको यूज़ करके हमारा जो हेटरोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म है वो क्या करेगा, अपनी PRODUCTIVITY बनाएगा। ठीक है, तो उसकी जो PRODUCTIVITY होगी, जो यानी कि एक फूड चेन से समझते हैं, देखो प्लांट ने फूड बनाया, इसको ग्रास हॉपर ने ईट कर लिया, ठीक है, ग्रास हॉपर को ईट किया भी फ्रॉग ने, तो इसने जो बनाया, जो इसको मिला वो था एनपीपी। अब ये जो बनाएगा, ठीक है, जो अगले को देगा वो कहलाएगा सेकेंडरी PRODUCTIVITY। ठीक है, तो now we will define the term secondary PRODUCTIVITY। कौन सी टर्म आ जाएगी अब हमारी, सेकेंडरी PRODUCTIVITY।
The rate of synthesis of organic matter by the consumer, by the consumer is known as secondary PRODUCTIVITY. अब सेकेंडरी PRODUCTIVITY किसके ऊपर डिपेंड, डिपेंड करेगी, किस पे डिपेंड करेगी? Amount of net primary PRODUCTIVITY, कि ये कितना अमाउंट ट्रांसफ़र होके आया है, ठीक है, यानी कि ग्रासहॉपर कितना खाना बना सकता है जितना उसने इससे लिया है, ठीक है, जितना वो फूड यूज़ करेगा उतना ही तो बनाएगा। हमारी बॉडी के अंदर जितनी हमें एनर्जी मिलती है उतनी हमारी वर्क करने की एफिशिएंसी क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है। Now we will study about some factor that affect the primary PRODUCTIVITY, जो प्राइमरी PRODUCTIVITY को अफेक्ट करते हैं। Let us study them. सबसे पहला जो है इसके अंदर, that is the plant species inhabiting a particular area. एक स्पी-, एक एरिया के अंदर जितनी ज़्यादा वेजिटेशन होगी, जितने ज़्यादा प्लांट होंगे, उतनी ही ज़्यादा PRODUCTIVITY क्या होगी, हाई होगी। यानी कि इसके मतलब अगर आपसे पूछा जाता है, अ, does the PRODUCTIVITY of desert is higher than a terrestrial area, तो हम क्या बोलेंगे, नो, डेजर्ट एरिया में प्लांट ही नहीं है तो PRODUCTIVITY हाई कहाँ से होगी। Next, environmental factor. Environmental factor के अंदर सनलाइट मेन फैक्टर है, क्योंकि सनलाइट क्या करता है, प्राइमरी PRODUCTIVITY को हेल्प करता है। किस लिए? बिकॉज सनलाइट जो होता है, आपको पता है कि फोटो सिस्टम आप लोगों ने स्टडी कर रखे हैं CLASS 12th में, तो जितने भी क्लोरोफिल होते हैं, हर एक क्लोरोफिल का अपना एक फोटो सिस्टम है, अपने एक प्रॉपर विजिबिलिटी लाइट स्पेक्ट्रम की एक लाइट स्पेक्ट्रम होता है जिसको वो यूज़ करके एक्टिवेट होता है। तो जो मैक्सिमम सनलाइट है किस कौन से एरिया को मिलती है, ट्रॉपिकल एरिया को, near to the equator area को। तो इसका मतलब इक्वेटर एरिया की जो PRODUCTIVITY होगी वो क्या होगी, हाई होगी। ट्रॉपिकल एरिया जो हमारे पोलर रीजन्स हैं उनकी PRODUCTIVITY क्या हो जाएगी, low. Temperature, temperature as you know कि जो एंजाइम्स होते हैं, एंजाइम्स का अपना एक ऑप्टिमम टेम्परेचर होता है जिस पे वो वर्कआउट कर सकते हैं। अगर उस ऑप्टिमम टेम्परेचर से टेम्परेचर इनको हाई मिलता है तो भी वर्कआउट नहीं कर सकते, बिकॉज एंजाइम किसके बने होते हैं, प्रोटीन्स के, तो प्रोटीन डीनेचुरेट हो जाएगा, वो अपने आप को ब्रेक करना शुरू कर देंगे, ठीक है। तो प्रॉपर टेम्परेचर होगा तो वर्क करेंगे। मॉइस्चर यानी कि ह्यूमिडिटी, ठीक है, अगर प्रॉपर ह्यूमिडिटी है वहाँ पे, अमाउंट ऑफ मॉइस्चर जो प्लांट को चाहिए अगर वो अवेलेबल है, सफिशिएंट है, तो PRODUCTIVITY हाई होगी। लेकिन अगर वो मॉइस्चर नहीं है तो PRODUCTIVITY क्या हो जाएगी, low. For example desert area, desert के अंदर मॉइस्चर नहीं है तो PRODUCTIVITY भी क्या है, लेस है, ठीक है। नेक्स्ट है अवेलेबिलिटी ऑफ न्यूट्रिएंट। सॉइल में कितने न्यूट्रिएंट अवेलेबल हैं, अगर सॉइल के अंदर न्यूट्रिएंट एक्सेस में है तो क्या हो जाएगा हमारा, PRODUCTIVITY हाई होगी। अगर न्यूट्रिएंट लो है तो PRODUCTIVITY लो हो जाएगी। फोटोसिंथेटिक एफिशिएंसी, एक प्लांट के अंदर कितनी कैपेसिटी है सनलाइट को कैच आउट करने की, आप लोगों ने पढ़े थे C three and C four plants, CAM pathway आप लोगों ने पढ़ा हुआ है। तो उसके अकॉर्डिंग क्या है कि कुछ प्लांट क्या करते हैं, वो डे टाइम में अपने स्टोमेटा को क्लोज करते हैं, but at the night time they open their stomata and utilize the carbon dioxide. ठीक है, तो उस कंपैरिजन में अगर वो बात करें तो जो कैम पाथवे को फॉलो करते हैं प्लांट्स, उनकी PRODUCTIVITY हायर होती है as compare to the other plant. ठीक है, उसके बाद एनसीईआरटी बुक के अंदर एक क्वेश्चन पॉइंट आउट कर रखा है आपका। Let me show you, this is the question. Yes, ये देखिए, discuss the main reason for the low PRODUCTIVITY of ocean with your teacher. Low PRODUCTIVITY क्यों है, उससे पहले एक बार आप ऊपर ये पॉइंट देखें कि जो हमारे बायोस्फीयर की PRODUCTIVITY जो बोल रखी है कि नेट प्राइमरी PRODUCTIVITY जो होती है वो है 170 बिलियन टन्स ड्राई वेट में हम काउंट करते हैं। इसने बोला कि इसमें से 70% जो है PRODUCTIVITY वो the 70% of the surface, the PRODUCTIVITY of the ocean, of the oceans are only 55 billion ton, यानी कि 170 बिलियंस में से सिर्फ 55 बिलियन टन्स ही प्रेजेंट है किसकी, हमारी ओशंस की। इसका रीज़न इन्होंने बोला कि इसका रीज़न क्या होगा। ठीक है, तो इसका मेन रीज़न क्या होगा अपना, इनकी PRODUCTIVITY की। हम लोगों ने सबसे स्टार्टिंग में देखा था लाइट के डिफरेंट जोन्स को। ठीक है, तो जो ओशन है, ओशन में जो सन की लाइट है वो डेप्थ तक नहीं जा पाती। ठीक है, तो due to the limited availability of light and nitrogen the PRODUCTIVITY of ocean is less as compare to the terrestrial land. ठीक है, तो ये क्वेश्चन है आपका। तो इसका मैंने क्या बताया है, एक तो मैंने रीज़न क्या बताया है इसका आपका कि लिमिटेड अवेलेबिलिटी है किसकी, लाइट की प्लस न्यूट्रिएंट्स की। ठीक है, और दोनों ही लिमिटिंग फैक्टर है PRODUCTIVITY की, इसलिए ओशन की PRODUCTIVITY क्या होगी, लेस होगी, और हमारे जो टेरेस्ट्रियल लैंड है उसकी PRODUCTIVITY हाई हो जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे about the decomposition. Thank you.